हेलो छात्रों, मेरा नाम है Deepak. आप लोगों के लिए हम गणित NCERT बेस्ड पर जो आधारित है कक्षा 10 की, उसका पहला चैप्टर लेकर आए हैं, जिसका नाम है वास्तविक संख्याएँ, और इसमें प्रश्नावली पहला और पहला का पहला, जिसमें है यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम के प्रयोग से एचसीएफ ज्ञात करना। ठीक है, तो आप लोग पूरा वीडियो देखिएगा और मुझे लगता है कि अगर आप ये देख लेते हैं तो यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम के प्रयोग से एचसीएफ निकालना बहुत ही आप लोगों के लिए आसान हो जाएगा। ठीक है, और इसके बाद जो वीडियो आएंगे उन्हें आप क्रम से देखिएगा, और अगर आप ऐसा करते हो तो यकीन मानो कि किसी भी कोचिंग सेंटर में अगर आप क्लास लेते हैं तो शायद उससे भी अच्छा आप यहाँ पे तैयारी कर सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो आप इसको देखिए और अधिक से अधिक शेयर करिए ताकि लोग अधिक से अधिक इसको देख सकें। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। पहला है 135 और 225, इसका क्या निकालना है? HCF। HCF का फुल फॉर्म क्या होता है? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी महत्तम समापवर्तक। ठीक है, महत्तम समापवर्तक ज्ञात करना है 135 और 225 का, किस विधि से? यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम। ये क्या है? देखिए, महत्तम समापवर्तक तो आप बहुत सारी विधियों से ज्ञात कर सकते हो, लेकिन चूंकि हाई स्कूल की मैथ है इसलिए जिस तरह से कहा जाए उसी तरह से आपको बोर्ड एग्जाम में लगाना है। तो इसमें करते क्या है कि सबसे पहले जो संख्या छोटी है, ठीक है, उसको हम चलिए इधर करते हैं, एक बार रफ करते हैं। जो संख्या छोटी है उसको आप लिख लीजिए और जो संख्या बड़ी है उसको आप अंदर लिखिए। मतलब बड़ी संख्या में छोटी संख्या का आपको भाग देना है। क्लियर? अब देखो 135 दोना होता है 270, लेकिन यहाँ 225 ही है, इसलिए कितनी बार जाएगा? एक बार। तो 135 एक कम 135, ठीक है, 5 में से 5 गया 0, फिर इधर शेष लिया 2, 12, 12 में से 3 निकला 9, 90 शेष आया। तो जब शेष आ जाए तो एक बार फिर से उसको ऐसे लिखते हैं और यहाँ पर जिससे भाग दिया गया है उसको लिखते हैं। तो किससे भाग दिया गया था? 135 से। तो अब 135 यहाँ लिखेंगे और जो शेष आया है उसको यहाँ। तो आप जानते हैं कि 90 दूना 180 होता है, इसका मतलब दो बार भी नहीं जाएगा, एक ही बार जाएगा। 90 एकम 90, 5 में से 0 निकला 5, 13 में से 9 निकला 4, फिर से शेष आ गया आपका 45। अब आप ऐसे कर दीजिए फिर से और यहाँ पे क्या लिख दीजिए 90। अब देखिए 45 दूना क्या होता है 90। अब की बार शेष कुछ नहीं बचा, मतलब 0 बचा। तो लास्ट में पूरी तरह से विभाजित हो गया। किससे विभाजित हो गया? 45 से। तो अब आपको फेयर में क्या करना है, जब बोर्ड एग्जाम में जब आप लिखेंगे तो आपको करना क्या है, आपको एक बार ऐसे कर लेना है, फिर उसके बाद आपको यहाँ पे ऐसे करना है, हल डाल के बड़ी संख्या को पहले, उसके बाद, ठीक है, भाग का चिन्ह लगा के 135 यानी छोटी संख्या को यहाँ। फिर आपको यहाँ पर जो इसका भाग करने पर जो परिणाम आएगा, परिणाम में आपका आएगा शेष। तो शेष क्या आएगा, यहाँ पे देखिए 90, तो 90 आया है और 90 में फिर से भाग करिए, ठीक है, 90 का भाग देना है किसमें, 135 में, उल्टा लिख दिए, 135 में भाग देना है 90 का, यानी कि जो शेष आया था। फिर जब आपने 90 का भाग दिया तो अब की बार शेष कितना आया, 45। तो इस 90 को फिर से आप यहाँ लिखिए और 45 से भाग दीजिए, तो अब की बार पूरी तरह से कट जाएगा, 45 दूना 90, यानी कि अब की बार जो शेष आएगा वो क्या आएगा, 0। तो आपका कटा किससे, 45 से, है ना। तो यहाँ भी देखिए किससे कटा था, 45 से। तो इसका मतलब आपका जो एच सी एफ होगा वो क्या होगा, 45। किसका, 135 और 225 का एच सी एफ होगा 45। दूसरा प्रश्न है एक सौ छियानवे और इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार अड़तीस हजार दो सौ बीस, इसका आपको निकालना है एच सी एफ। किस विधि से, एल्गोरिथम से। तो ठीक है, चलिए डायरेक्ट हल डाल देते हैं, ज़रूरी नहीं है कि एक बार रफ करिए एक बार फिर, क्योंकि आपको दिखाना है कि हम कैसे कर रहे हैं। तो चलिए एक सौ छियानवे को हम लिख देते हैं यहाँ, क्योंकि एक सौ छियानवे से हमें करना है भाग। किस में भाग करना है, अड़तीस, बाईस और जीरो में, ठीक है ना। अब देखिए एक सौ छियानवे तीन अंकों में है, एक दो तीन, तो तीन अंकों का इसका भी ले लीजिए तीन आठ दो, तो हो गया तीन सौ बयासी। तो एक सौ छियानवे यानी कि एक सौ नब्बे दूना इससे ज़्यादा होता है तो एक बार ही जाएगा। एक छक्के छः, एक नवाई नौ, एक एक कम एक, यानी एक सौ छियानवे एक कम एक सौ छियानवे। बारह में से छः निकला छः, यहाँ सात, सत्रह में से नौ निकला आठ, और यहाँ दो में से एक निकला एक, एक सौ छियासी। बगल में क्या है, दो, उतार लिया, हो गया एक हज़ार आठ सौ बासठ। लगभग नौ बार जाएगा, ट्राई करते हैं। नौ छंग चौवन, हासिल लगा पाँच, नौ नौ इक्यासी, बयासी तिरासी चौरासी पचासी छियासी, छियासी हासिल छः, आठ, सॉरी आठ, नौ इक्यानवे नौ और आठ सत्रह। फिर से देख लेते हैं, नौ छंग चौवन हासिल लगा पाँच, नौ नौ इक्यासी और पाँच छियासी <clears throat> हासिल लगा आठ, नौ इक्यानवे नौ आठ सत्रह, बारह में से चार निकला आठ, <clears throat> बारह में से चार निकला आठ, यहाँ बचा पाँच, पंद्रह में से छः निकला नौ, फिर यहाँ सात में सात निकला जीरो, एक में एक निकला जीरो, बगल में क्या है जीरो, नौ सौ अस्सी।
तो एक सौ छियानवे पाँच बार देखते हैं, पाँच छंग तीस, पाँच नौ पैंतालीस, छियालीस सैंतालीस अड़तालीस, हासिल लगा चार, पाँच इक्यानवे पाँच और चार नौ। ये देखिए ये पूरी तरह से कट गया, शेष इसमें कुछ बचा ही नहीं। तो जब शेष कुछ भी नहीं बचा तो जिससे कट गया है उसी को क्या माना जाएगा, आंसर। यानी यहाँ पर जो एच सी एफ होगा वो क्या होगा, एक सौ छियानवे। मतलब एक सौ छियानवे और अड़तीस हज़ार दो सौ बीस का जो एच सी एफ आया वो क्या आया, एक सौ छियानवे ही, क्योंकि एक सौ छियानवे से ये पूरी तरह से कट गया। तीसरा और लास्ट प्रश्न है, आठ सौ सड़सठ और दो सौ पचपन का एच सी एफ ज्ञात करो यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से। तो इसमें छोटी संख्या कौन है, दो सौ पचपन। तो दो सौ पचपन को हमने लिख दिया बाहर, अंदर किसको लिखेंगे, आठ सौ सड़सठ को। ठीक है, आठ सौ सड़सठ कितनी बार जाएगा, चार बार अगर ले जाएंगे तो ज़्यादा हो जाएगा, दो चौक आठ, तीन बार ट्राई करते हैं, तीन पच्चे पंद्रह, तीन पच्चे पंद्रह एक सोलह, तीन दूनी छः एक सात, तीन बार ले जाते हैं, तीन पच्चे पंद्रह, तीन पच्चे पंद्रह एक सोलह, ठीक है, तीन दूना छः और एक सात, तो क्या आया सात सौ पैंसठ। सात में से पाँच निकला दो, छः में से छः निकला जीरो, आठ में से सात निकला एक, एक सौ दो। फिर से चूँकि शेष बच गया इसलिए हमको ऐसे करना है, और यहाँ पे क्या लिखना है, जिससे भाग दिया गया था दो सौ पचपन। अब एक सौ दो दूना होता है दो सौ चार, और तीन बार तो जाएगा नहीं क्योंकि दो सौ ही है, तो दो बार ले जाते हैं, दो दूनी चार, दो जीरो में जीरो, दो एक कम दो, पाँच में से चार निकला एक, पाँच में से जीरो निकला पाँच, इक्यावन आया। फिर से ऐसे हमने किया और यहाँ पे क्या लिखा आपकी बार एक सौ दो, तो इक्यावन दूना क्या होता है एक सौ दो, पूरी तरह से कट गया, शेष कितना बचा जीरो। तो आठ सौ सड़सठ और दो सौ पचपन का जो एच सी एफ होगा, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, वो क्या होगा, जिससे अंत में कट गया है, किससे कटा है, इक्यावन से। तो आपका आंसर क्या होगा, इक्यावन। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा। आपके प्रश्नावली एक का एक में जो एच सी एफ ज्ञात करने की सवालें थी वो सिर्फ तीन ही सवालें थी, तो इसीलिए मैंने तीनों को बढ़ा दिया। अब अगला अगले वीडियो में, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमको बताइए और अपने मित्रों के पास इसे ज़रूर शेयर करिए ताकि अधिक से अधिक लोग इसे देख सकें।